हिमाचल में करोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार ने सैंप्लिंग की संक्या बढ़ाने के आदेश्टिये हैं सरकारी आंकडा देखा जाए तो रोज 4000 सैंप्ल जाँचे जा रहे हैं लेकिन अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो सैंप्ल देने से प्रहेस कर रहे हैं ऐसा करने के पीछे उनका तर्क है कि अभी त्योहारी सीजन चल रहा है उनना प्रशाशन ने ऐसे लोगों से निपटने के लिए खास इंतिजाम किया है अब अगर कोई गरोना सैंप्ल देने से मना करता है तो उसके खिलाफ कानूनी कारवाई की जाएगी जिलाउना में 1500 से जादा पॉजिटिव मामली सामने आ चुके हैं और इसके बाद भी सैंप्लिंग करवाने में प्रशाशन कन्नी काट रहे हैं और जिला में सैंप्लिंग का अंकडा लगातार कम होता जा रहा है राजे सिरकार द्वारा जनहित के लिए अधिक से अधिक संख्या में सैंपल लेकर कोवेट 19 टेस्ट करने के निर्देश के बाद जिला प्रशाशन अब हरकत में आ गया है और स्वास्ते बिभाग में जिला के सभी दुकानदारों, होटल धाबा श्रमिकों, फैक्टरी ओध्योगिक श्रमिकों, अकुशल श्रमिकों, बैंक करमचारियों, सिरकारी करमचारियों एवं मध्यापकों के 94 तरीके से आटी PCR और रैपिट एंडिजन टेस्ट करने का नि लिया गया है, इस मामले में CMO उनना ने क्या कुछ कहा सुनिये से सभी की करेंगे, ताकि एक हमारा टारगेट भी पूरा हो जाए, कि सेंपलिंग, साड़े 300-400 सेंपलिंग हर मीने, हर डेली होनी चाहिए हमारी, और उसके साथ साथ जो है, जो जो लो कॉंटेक्ट में आ रहे हैं, जो स्कूल खुल रहे हैं, तो उसमें भी हमें पॉस्टि सेंपलिंग के लिए रिफ्यूज करता है, अगर वो पॉस्टिव है, तो आगे इन्फेक्शन जो है, स्प्रेड करने से वो रोक रहा है, ज्यादा स्प्रेड होगी, तो उसके लिए रुकावट पड़ रहा है, तो उसमें एपिडेमिक एक लाग होगा, देखिए इसमें हम रेंडम सेंपलिंग कर रहे हैं, सभी की एकदम नहीं होगी, लेकिन रेंडम सेंपलिंग में हम उसका परपस ये भी है कि लोगों का रच जो है दुकानों पे ज्यादा है इस टाइम में, तो दुकानदारों की सेंपलिंग भी करना ज़रूरी है, वहीं जला प्रशाशन के निर्देशों के बाद दुकानदार चुनता में पड़ गए है, विपार मंदल के दुकानदार का क्या कहना है सुनिए करोना पोजिटिव होता है, तो सारी मार्केट बंद हो जाएगी, इसलिए मेरी प्रशासन से रुकेस्ट है, यह इसको थोड़ा सा पोस्ट्मन किया जाए, वह तो तुहारी सीजन के बाद ही इसको इप्लिम्ट किया जाए, फिलहां जो इसके पेशेंट लगता है, थोड़ खुद बवार्ज आपने ओपर करें, कि मैं टेस्ट करूँगा और कराइपने टेस्ट करुआए, बीती आदो से नाता सहिजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब, तो उनसे संबलना सीखा, उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा, घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है, भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए